नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सीएम हेमंत सोरेन दस हजार युवाओं को देंगे नियुक्ति पत्र। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन द्वारा निजी क्षेत्र में स्थानीय युवाओं के बीच नियुक्ति पत्र वितरण को लेकर रांची के मोराबादी मैदान में 16 जुलाई को कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग, उद्योग विभाग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग तथा अन्य विभागों के कुल दस हजार नियुक्ति पत्र वितरण किए जाएंगे। रांची के नए उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने इसकी तैयारी को लेकर समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान उपायुक्त ने कार्यक्रम की तैयारी एवं सफल संचालन के लिए जिला स्तर पर गठित विभिन्न कोषांगों के नोडल पदाधिकारियों से अद्यतन जानकारी लेते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बता दें, रांची के डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने मोराबादी स्थित कार्यक्रम स्थल पर मुख्य मंच के निर्माण एवं मैदान की व्यवस्था की समीक्षा भी की है। रांची में मौसम खराब के कारण दो फ्लाइट डाइवर्ट। मौसम खराब होने की वजह से रांची की फ्लाइट को डाइवर्ट कर दिया गया है। एक फ्लाइट वाराणसी तो दूसरा कोलकाता भेज दिया गया। पुणे से रांची आने वाली फ्लाइट को वाराणसी डाइवर्ट किया गया है। वहीं रांची एयरपोर्ट से होकर बेंगलुरु एयरपोर्ट के लिए उड़ान भरती है। कोलकाता से रांची आने वाली फ्लाइट रांची एयरपोर्ट नहीं पहुंचने के कारण यात्रियों को परेशानी हुई। वहीं बेंगलुरु जाने वाली यात्री भी रांची एयरपोर्ट पर फ्लाइट के आने का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि इन यात्रियों को एसएमएस के माध्यम से सूचना उपलब्ध करा दी गई है, मगर जो यात्री एयरपोर्ट पहुंच गए थे उन्हें एयरपोर्ट पर ही इंतजार करना पड़ा। राष्ट्रपति कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू को जेएमएम का समर्थन, शिबू सोरेन ने की घोषणा। राष्ट्रपति की एनडीए कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू को Jharkhand मुक्ति मोर्चा का समर्थन मिल गया है। झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष व राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन की ओर से पत्र जारी कर इसकी घोषणा की गई। आपको बता दें कि इससे पहले झामुमो ने रांची में बैठक कर राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन के निर्णय को लेकर शिबू सोरेन को अधिकृत किया था। इसके बाद सीएम हेमंत सोरेन ने दिल्ली जाकर गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात भी की थी। राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन को लेकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पिछले दिनों बैठक की थी। इसमें राष्ट्रपति चुनाव में निर्णय लेने के लिए दिसोम गुरु और झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन अधिकृत किए गए थे। इसके बाद नलिन सोरेन ने जानकारी दी थी कि दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से सीएम हेमंत सोरेन की मुलाकात के बाद समर्थन को लेकर निर्णय लिया जाएगा। श्रावणी मेले में सुरक्षा को लेकर हर दिन अलग रंगों का होगा शीघ्र दर्शनम कार्ड। गुरुवार से श्रावणी मेले की शुरुआत हो गई है। दो साल बाद एक बार फिर शुरू हुई श्रावणी मेले को लेकर इस बार श्रद्धालुओं को कई सुविधाएं उपलब्ध होगी। वहीं सुरक्षा के दृष्टिकोण से शीघ्र दर्शनम स्मार्ट कार्ड का रंग हर दिन बदला जाएगा। किस दिन किस रंग का कार्ड होगा यह मंदिर प्रशासन के अलावा किसी अन्य को जानकारी नहीं होगी।
मंदिर से मिली जानकारी के अनुसार स्मार्ट कार्ड में किसी तरह की छेड़छाड़ न हो, इसके लिए यह निर्णय लिया गया है। जानकारी के अनुसार इस कार्ड में अगर किसी तरह की छेड़छाड़ का प्रयास भी किया गया तो कार्ड को स्कैन करते ही पकड़ में आ जाएगा। पाँच रंगों में ब्लू, पर्पल, स्काई ब्लू, हरा व केसरिया रंग का कूपन जारी होगा। मुख्यमंत्री खनन लीज मामले में अगली सुनवाई 5 अगस्त को। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा अपने नाम पर पत्थर खनन लीज आवंटित कराने के मामले में भारत निर्वाचन आयोग में अगली सुनवाई 5 अगस्त को होगी। इस मामले में गुरुवार को भी सुनवाई हुई। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के समक्ष हुई सुनवाई में मुख्यमंत्री के अधिवक्ता की ओर से दलीलें शुरू की गई। इसी क्रम में आयोग की तरफ से अगली सुनवाई की नई तिथि तय कर दी गई। सुनवाई के बाद भाजपा की ओर से अधिवक्ता कुमार हर्ष ने कहा है कि उन्हें कुछ एडिशनल सबमिशन दाखिल करना है, इसलिए आयोग से समय मांगा था। वहीं मुख्यमंत्री के अधिवक्ता ने कहा कि सुनवाई के दौरान हमारी दलीलें नहीं सुनी गई और नई तारीख तय कर दी गई है। Jharkhand में चार लाख गैस सिलेंडर की खपत कम, महँगाई का असर। Jharkhand में घरेलू गैस सिलेंडर की बढ़ती कीमतों का असर दिखने लगा है। यही कारण है कि राज्य में रसोई गैस की खपत में गिरावट आई है। पिछले एक साल की तुलना में इस वर्ष अप्रैल जून माह में लगभग चार लाख सिलेंडर की खपत कम हुई है। अभी एक सिलेंडर की कीमत ग्यारह सौ दस रुपये पचास पैसा हो गई है। बता दें, गैस कंपनियों से मिले आंकड़े के अनुसार 2021 में तीन माह की अवधि में Ranchi सहित पूरे Jharkhand में तीनों गैस कंपनियों को मिलाकर कुल पैंसठ पॉइंट चार छः लाख सिलेंडर की खपत हुई थी, जबकि 2022 में इसी तीन माह की अवधि में सिलेंडर की खपत घटकर इकसठ पॉइंट चार सात लाख हो गई है। द्रौपदी मुर्मू को जेएमएम का समर्थन के बाद बाईस हजार वोट तय। राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू को Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने समर्थन देने की घोषणा की है। पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन ने बुधवार को इसकी घोषणा की। इससे द्रौपदी मुर्मू को Jharkhand में बीजेपी और आजसू के बाद झामुमो का भी समर्थन मिल गया है। इसके साथ ही राष्ट्रपति पद की एनडीए प्रत्याशी को राज्य से कुल बाईस हजार आठ सौ आठ वोट मिलना तय है। मालूम हो कि राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मुर्मू के अलावा यूपीए की ओर से प्रत्याशी यशवंत सिन्हा भी हैं। रामगढ़ में मीथेन गैस का तेजी से हो रहा रिसाव, मचा हड़कंप। Jharkhand के रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड की लइयो उत्तरी व लइयो दक्षिणी पंचायत में कई जगहों पर बड़ी मात्रा में मीथेन गैस का रिसाव जारी है। गैस का रिसाव दिनों दिन भयावह रूप धारण करता जा रहा है। यह सीसीएल Jharkhand उत्खनन परियोजना प्रभावित क्षेत्र है। बता दें, इन दिनों लइयो उत्तरी पंचायत के मुंडल टोंगरी व कोठीटांड में डीप बोरिंग से अधिक मात्रा में मीथेन गैस का रिसाव हो रहा है।
लइयो उत्तरी पंचायत के मुखिया सुरेश महतो उर्फ मदन महतो ने कहा है कि मीथेन गैस रिसाव के कारण दोनों पंचायत के दस हजार लोगों पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। इस दिशा में पहल नहीं किए जाने से ग्रामीणों में नाराजगी है। अग्निपथ के खिलाफ जमशेदपुर में ट्रेन रोकने के आठ आरोपियों को छोड़ा। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के जुगसलाई में अग्निपथ के खिलाफ ट्रेन रोकने के आठ आरोपी छात्रों को आरपीएफ ने गुरुवार सुबह साढ़े सात बजे टेलको स्टेडियम में छापेमारी कर गिरफ्तार किया। छात्रों की शिनाख्त वीडियो रिकॉर्डिंग व सीसीटीवी फुटेज के आधार पर की गई थी। हालाँकि गिरफ्तारी के समय युवकों ने औचक कार्रवाई का विरोध भी किया, लेकिन टाटा नगर आरपीएफ पोस्ट की टीम की सूझबूझ के कारण आठ आरोपी छात्रों को पोस्ट पर लाया गया, जहां पीआर बॉन्ड पर आरपीएफ पोस्ट से इन्हें छोड़ दिया गया। झामुमो के समर्थन के बाद कांग्रेस की बोलती बंद। राष्ट्रपति चुनाव से ठीक पहले Jharkhand मुक्ति मोर्चा भी एनडीए प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में खड़े हो गया। पार्टी प्रमुख शिबू सोरेन ने सभी सांसदों और विधायकों को पत्र लिखकर इस निर्णय से अवगत करा दिया है। मोर्चा के इस कदम से कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। विपक्ष के संयुक्त उम्मीदवार के पक्ष में मतदान के लिए कांग्रेस झामुमो को तैयार करने में जुटा था, लेकिन यह हो नहीं सका। स्पष्ट तौर पर भाजपा ने जो आदिवासी कार्ड खेला वह सफल रहा और आदिवासियों के बीच राजनीति करने वाला झामुमो ने अंततः आदिवासी उम्मीदवार के पक्ष में ही जाने का निर्णय लिया है। Jharkhand में शुक्रवार से सभी वयस्कों को मुफ्त बूस्टर डोज पर संशय। सभी वयस्कों को कोरोना का मुफ्त बूस्टर डोज शुक्रवार से शुरू होने पर संशय है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा गुरुवार को शाम तक मुफ्त बूस्टर डोज को लेकर जिलों को आदेश जारी नहीं किया जा सका था। राज्य टीकाकरण पदाधिकारी डॉक्टर राकेश दयाल ने कहा है कि अभी तक केंद्र का पत्र नहीं मिला है। केंद्र से पत्र मिलते ही 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को मुफ्त बूस्टर डोज लगाने का आदेश सभी जिलों को जारी कर दिया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह तथा अभियान निदेशक भुवनेश प्रताप सिंह के दिल्ली में होने के कारण भी इसे लेकर कोई आदेश जारी नहीं हो सका। नीट परीक्षा 17 जुलाई को देखे एडमिट कार्ड। मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश के लिए 17 जुलाई को नीट की परीक्षा आयोजित की जा रही है। कदाचार मुक्त परीक्षा को लेकर रांची जिला प्रशासन द्वारा तैयारी पूरी कर ली गई है। आठ हज़ार परीक्षार्थी दो शिफ्ट में परीक्षा देंगे। परीक्षा दोपहर दो बजे से लेकर शाम साढ़े पाँच बजे तक संचालित होगी। परीक्षा के लिए इस बार भी ड्रेस कोड लागू किया गया है। परीक्षार्थी किसी भी परीक्षा केंद्र में जूते और ऊँची हील के सैंडल पहनकर नहीं जा सकते हैं। परीक्षार्थी चप्पल पहनकर ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश करेंगे। फुल स्लीव के कपड़ों पर भी रोक लगाई गई है। परीक्षा केंद्र में आधी बाजू के हल्के कपड़े पहनने का निर्देश जारी किया गया है।
राष्ट्रपति चुनाव 18 जुलाई को रांची पहुँची मतपेटी। 18 जुलाई को होने वाली राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतपेटी तथा अन्य निर्वाचन सामग्री बुधवार को रांची पहुँच गई है। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय तथा Jharkhand विधानसभा के पदाधिकारी शाम में सभी सामग्री भारत निर्वाचन आयोग से प्राप्त कर विमान से रांची पहुँचे। सभी सामग्री को पूरी सुरक्षा के साथ विधानसभा के स्ट्रांग रूम में पहुँचाया गया। वहाँ चौबीस गुना सात सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। Jharkhand एटीएस ने 12 के खिलाफ दाखिल की चार्जशीट। Jharkhand पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ता के कुख्यात अपराधी अमन श्रीवास्तव गैंग के 12 सदस्यों पर मंगलवार को सिविल कोर्ट रांची में चार्जशीट दाखिल किया गया। एटीएस ने जिन पर चार्जशीट दाखिल किया है, उनमें अमन श्रीवास्तव का भाई अभिषेक श्रीवास्तव व बहनोई चंद्र प्रकाश रानू भी शामिल है। कुख्यात अपराधी अमन श्रीवास्तव अभी फरार है। बता दें, एटीएस ने चार्जशीट में बताया है कि अमन श्रीवास्तव गैंग के अपराधी रंगदारी व लेवी से पैसे जुटाते थे और उससे हथियार खरीदकर आतंक कायम करने के लिए गोलीबारी व आगजनी कर व्यवसायियों, ठेकेदारों में खौफ कायम करते थे। शिक्षा मंत्री की सेवा में छह नर्स, एंबुलेंस व ड्राइवर तैनात। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की सेवा में रिम्स के पैरामेडिकल स्टाफ को पिछले एक वर्ष से लगाया गया है। पैरामेडिकल स्टाफ बिना किसी डॉक्टर के मंत्री आवास में ड्यूटी बजा रहे हैं। खुद ही जांच कर दवा देने से लेकर अन्य चीज़ों की मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं। बता दें, बिना किसी प्रावधान के छह नर्सों को आवास भेजा जा रहा है, जबकि इनकी जरूरत एक वर्ष के बाद भी है, इसकी कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। दूसरी ओर मंत्री जी के जांच व इलाज के क्रम में डॉक्टरी सलाह महत्वपूर्ण है, जबकि डॉक्टर को छोड़ इन स्वास्थ्य कर्मियों को तीन शिफ्ट में काम पर लगाया गया, जिसके लिए दो एंबुलेंस और तीन ड्राइवर को भी तैनात रखा गया है। इस टीम में रिम्स की छह नर्सों को ड्यूटी दी गई है, जो तीन शिफ्ट में रिम्स के एंबुलेंस से आती जाती हैं। इस मुद्दे पर रिम्स के निदेशक ने बताया कि उनके द्वारा सिर्फ आदेश का पालन किया जा रहा है, ऊपर से ही आदेश है और स्वास्थ्य मंत्री की ओर से भी आदेश मिला है। रांची हिंसा की जांच में एनआईए की हो सकती है एंट्री। रांची के मेन रोड में हुए हिंसा की जांच एनआईए कर सकती है। बुधवार को एनआईए की टीम डेली मार्केट थाना पहुंचकर पूरे घटना चक्र की जानकारी ली। टीम अपने साथ हिंसा के उपरांत दर्ज प्राथमिकी की कॉपी भी अपने साथ ले गई है। एनआईए यह पता लगाने में जुटी है कि मेन रोड हिंसा में कहीं देश विरोधी ताकतों का तो हाथ नहीं। हालाँकि अभी एनआईए की ओर से इस मामले में कुछ भी जानकारी साझा नहीं की जा रही है। बता दें कि 10 जून को राजधानी के डेली मार्केट थाना क्षेत्र के मेन रोड में जुमे की नमाज के बाद जमकर उपद्रव पत्थरबाजी हुई थी।
सहायक अभियंता नियुक्ति की प्रारंभिक परीक्षा मामला याचिका खारिज। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में सहायक अभियंता नियुक्ति की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने का दावा करने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने इस मामले में हस्तक्षेप करने से इनकार करते हुए याचिका खारिज कर दी। बता दें, पूर्व में अदालत ने बहस पूरी होने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। गुरुवार को अदालत ने पीटी में आरक्षण से संबंधित मामले की याचिका खारिज कर दी है। इस मामले में प्रार्थी का दावा था कि पीटी परीक्षा में जेपीएससी ने अनारक्षित कोटे में आरक्षित कोटे के अभ्यर्थियों को शिफ्ट किया गया, जबकि राज्य सरकार का कहना था कि ऐसा करना आरक्षण नहीं माना जा सकता। भारत जोड़ो यात्रा अगस्त से शुरू होगी। कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा योजना को लेकर गुरुवार को बैठक हुई। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्षों और फ्रंट संगठनों के सभी अध्यक्षों की अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों के साथ बैठक दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में हुई। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रभारी अविनेश पांडे, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने इस बैठक में हिस्सा लिया। बैठक के बाद प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि उदयपुर के नवसंकल्प चिंतन शिविर के दौरान यह घोषणा की गई थी कि भारत जोड़ो यात्रा 2 अक्टूबर 2022 को शुरू होगी, लेकिन अब ऐसा संकेत है कि भारत जोड़ो यात्रा अगस्त से ही शुरू होगी। रोड टैक्स पर लगी पेनाल्टी माफ। राज्य सरकार ने कोरोना के प्रथम व दूसरे चरण के लॉकडाउन के दौरान रोड टैक्स नहीं देने वाले वाहनों पर लगी पेनल्टी को माफ कर दिया है। अब इन वाहनों पर अर्थदंड नहीं लगेगा। राज्य सरकार के परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने इस संबंध में निर्देश दिया है, जिसके बाद परिवहन आयुक्त ने इस संबंध में आदेश निर्गत किया है। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पारा मिलिट्री फोर्स के साथ अभियान। रांची एसएसपी के रूप में गुरुवार किशोर कौशल ने पदभार संभाला है। उन्होंने पूर्व एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा से पदभार लिया। पद संभालते ही उन्होंने कहा, रांची में अपराध नियंत्रण के साथ ट्रैफिक व्यवस्था पर विशेष नजर रहेगी। हर इलाके में अपराधियों पर पुलिस की नजर रहेगी। जिले में तैनात डीएसपी व थानेदार एक टीम के तहत काम करेंगे। उन्होंने कहा, रांची के आसपास के जिलों में नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में जो अभियान चल रहा है उसे पारा मिलिट्री फोर्स के साथ मिलकर आगे बढ़ाएँगे। उन्होंने पीड़ित लोगों से अच्छा व्यवहार करने, उनकी शिकायत का समय पर निपटारा करने की हिदायत दी। धनबाद में मिट्टी धंसने से दबे चार मजदूर के आश्रितों को 20-20 लाख रुपए मुआवजा। धनबाद के प्रधान खंता रेलवे स्टेशन के दक्षिण छाता कुल्ही के पास अंडरपास निर्माण के दौरान धंसी मिट्टी में दबे चारों मजदूरों का शव चौदह घंटे के बाद बुधवार की सुबह साढ़े दस बजे निकाला गया।
बता दें, रात भर चली वार्ता में सहमति बनी कि ग्रामीण 20-20 लाख रुपए और मृतक के आश्रित को नौकरी की मांग पर अड़े रहे। सुबह में ग्रामीण रेल प्रशासन और जिला प्रशासन के अधिकारियों की मौजूदगी में कॉन्ट्रैक्ट मुआवजे के प्रावधान के अनुसार 20-20 लाख रुपए देने का भरोसा दिलाया गया। रांची के नामकुम प्रखंड के बीडीओ पर पाँच लाख रिश्वत लेने का वीडियो। Jharkhand की राजधानी रांची के नामकुम के प्रखंड विकास पदाधिकारी ज्ञान रंजन पर रिश्वत लेने का आरोप लगा है। दरअसल नामकुम बीडीओ पर एक ट्रांसपोर्टर ठेकेदार संजीत कुमार यादव से पाँच लाख रुपए रिश्वत लेने का मामला सामने आया है। यूजीसी का Jharkhand के विश्वविद्यालय को निर्देश, सीबीएसई बारहवीं के रिजल्ट का करे इंतजार। यूजीसी ने Jharkhand के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेजों को स्नातक में दाखिला लेने से पहले सीबीएसई बारहवीं के रिजल्ट का इंतजार करने को कहा है। वहीं इस बार Jharkhand के सभी विश्वविद्यालय में नई शिक्षा नीति के तहत नामांकन प्रक्रिया पूरी होगी। यूजीसी के सचिव प्रोफेसर रजनीश जैन ने विश्वविद्यालयों के कुलपतियों सहित सभी कॉलेजों व संस्थानों के प्राचार्यों और निदेशकों को पत्र भेजा है। चाईबासा के एमपी एमएलए कोर्ट ने 18 को किया बरी। चाईबासा के एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट दंडाधिकारी ऋषि कुमार की कोर्ट ने गुरुवार को कदमा गणेश पूजा मैदान में शहीद सांसद सुनील महतो की प्रतिमा लगाने के मामले में आरोपी जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो, घाटशिला के विधायक रामदास सोरेन, पूर्व सांसद सुमन महतो समेत 18 लोगों को चेतावनी देते हुए बरी कर दिया है। रामगढ़ से इंटर डिस्ट्रिक्ट बाइक चोर गिरोह का खुलासा। रामगढ़ जिले के पुलिस ने इंटर डिस्ट्रिक्ट बाइक चोर गिरोह का खुलासा किया है। पुलिस ने 10 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनकी निशानदेही पर इनके द्वारा चुराए गए ग्यारह बाइक को जब्त भी किया गया। यह सभी बाइक रांची, रामगढ़, बोकारो और हजारीबाग जिले में रैंकिंग कर टारगेट फिक्स करते थे और फिर टारगेट को अंजाम देकर बाइक चोरी करते थे। ये ग्रामीण इलाकों में सस्ते दामों पर महंगे बाइक को बेच देते थे। इस बात की जानकारी एसपी प्रभात कुमार ने पत्रकारों को दी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi News फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।